आज हम एस्वी साब के पास आए हैं तो वो बोल रहे हैं कि बहुत जल्दी कारवाई कंप्लीट करेंगे और हमें आश्वाशन दिया है कि निस्पक्स जाच होगे और बहुत जल्दी यह अपना काम करेंगे पुलिस प्रशाशन और यह सारी चीजे मिली हुई लग रही है फिलाल तो क्योंकि हमारे साथ में 24 सक्टुमबर को जो केस दर्ज हुआ था तो उनको बिना किसी कारवाई के अरेस्ट कर लिया गया था और यहां पे अभी काफी लंबा प्रोसीजर चल रहा है मेरे 164 के ब्यान भी हो गई है फिर भी कोई कारवाई नहीं हो रही है तो आज हमें आश्वाशन दिया है एस्वी साब ने कि वह बहुत जल्दी मतलब की यह काम कंप्लीट करेंगे हाँ जाच अधिकारी बदलने के भी हमने मांग रखी है तो वो बोल रहे हैं कि दो तिन दिन में हम यह काम अगर होता है तो मतलब बहुत जल्दी यह कारवाई कर लेंगे